दोस्तों, क्या आप अपने मोबाइल फ़ोन से कहीं पर भी आप कॉल लगाते हैं, कॉल लगाने के बाद आपके सामने आ जाता है server unreachable, यानी कि अगर आपके सामने ऐसे तरीके से शो हो जाता है, ऐसे तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है और आपका कॉल ऑटोमेटिक कट जाता है, तो आखिरकार ऐसे प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे? क्योंकि मैंने ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। अब अगर हम कहीं पर भी कॉल लगाएंगे तो हमारा कॉल भी जाएगा और हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और हमारे सामने server unreachable का ऑप्शन भी नहीं आएगा। तो सबसे पहले यहाँ से हम बैक आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने इसका स्क्रीनशॉट लेके रखा है ताकि आपको अच्छे से देखने को मिले कि ये प्रॉब्लम अगर है तो इसे आप कैसे सही करेंगे। तो मान लेते हैं कि आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रही है और आपका कॉल ऑटोमेटिक कट हो जाता है। तो इसके दो रीजन होते हैं जिसकी मदद से आपके पास ये प्रॉब्लम आती है और उन दो रीजन को आपको सॉल्व कर लेना है और आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। पहला रीजन आपके फ़ोन में हो सकता है और दूसरा रीजन सामने वाले के फ़ोन में, यानी कि आप जिसमें कॉल लगा रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करना है कि आप जिस नंबर पर कॉल लगा रहे हैं, सबसे पहले आपको अपने calling एप्लीकेशन पर क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर मिलेगा ऐप इन्फो, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको मिलेगा, देखने को मिल जाएगा आपको क्लियर डेटा, या आपको मिलेगा स्टोरेज, ये यहाँ पर है, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर मिलेगा क्लियर डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है और क्लियर ऑल डेटा आपको कर देना है। जैसे आप क्लियर ऑल डेटा कर देंगे, यहाँ से आपका कोई भी मोबाइल नंबर डिलीट नहीं होता है। तो ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक बार अपना जो हॉट यानी कि जो आपका एरोप्लेन मोड होता है उसे आपको चालू करना होगा, जिसे फ्लाइट मोड भी कहते हैं। तो इसे आप एक बार चालू करिए एक या दो मिनट के लिए, उसके बाद बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद अब आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा, आपको मिल जाएगा एक सेटिंग, यहाँ पर मिलेगा SIM card and mobile network, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसे तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका सिम कार्ड, आपको अपने सिम कार्ड पर क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा प्रोफेयर नेटवर्क टाइप, आपको इस पर क्लिक करना है। और हो सकता है कि आपका यहाँ पर एल टी ई सेलेक्ट होगा, तो अगर आपका फ़ोन फाइव जी है तो आपको सबसे पहले अपना फाइव जी सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपका एल टी सिर्फ है तो आपको एल टी ई आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बैक आइए, यहाँ पर मिलेगा मोबाइल नेटवर्क, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको ये सेटिंग जरूर आपको अपने फ़ोन में चालू करके रखा रखना होगा। उसके बाद बैक आ जाइए। बैक आने के बाद एक सेटिंग आपको और मिल जाता है, देख लेते हैं कहाँ पर है, तो इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर नहीं है तो एक सेटिंग आपके फ़ोन में होगा जिसका नाम होता है वोल्ट, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है वी ओ एल टी ई, यानी कि इसे कहते हैं वोल्ट सेटिंग। तो अगर आपके फ़ोन में है तो आप इस सेटिंग को जरूर चेकआउट करिए और आप अपने फ़ोन में ये सेटिंग जरूर चालू करके रखिए, क्योंकि अगर आपने वोल्ट सेटिंग बंद कर दिया है तो आपके फ़ोन में कॉल कहीं पर ना जाता है और ना आपके पास आता है। तो इतना काम कर लीजिए अपने फ़ोन में और आपका कॉल लगना स्टार्ट हो जाएगा। अगर बाई चांस फिर भी ना लगे तो अब आपको समझ लेना है कि आपके फ़ोन में नहीं, सामने वाले फ़ोन में कोई प्रॉब्लम है। आपको दूसरे नंबर पर कॉल लगा के देख लेना है कि दूसरे नंबर पर जा रहा है या नहीं। अगर दूसरे पर जा रहा है तो इसका मतलब है कि आपके सामने वाले मोबाइल फ़ोन में प्रॉब्लम है। तो आपको किसी भी तरीके से उनके पास कॉल करना है, या आप जैसे चैटिंग कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू या कहीं से भी आप किसी भी तरीके से उनसे बात करना है और उनको आपको बताना है कि इतना प्रोसेस कर लें और फिर आप उनके फ़ोन में कॉल लगा पाएंगे और उनके फ़ोन की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो बस इतना प्रोसेस है, अगर आप इसे एक्टिवेट कर लेते हैं अपने फ़ोन में तो आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, कहीं पर भी आप कॉल लगा सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।